हालो फ्रेंड्स आप सबको नवरात्री की धेर सारी शुब कामना है सात्वा नवरात्रा है चलिए बनाते हैं व्रत्वाली थाली आज हम बनाने जा रहे हैं व्रत्वाला पराठा और राइता चटनी तो होगी होगी तो इसके लिए हमने ये चार पाच आलू मैंने बॉइल करके मैश कर लिए हैं जितना हमें जरुरत होगी उतना हम यूज कर लेंगे और ये हैं सिंहारे का आटा थोड़ी सी ग्रेट में ये दर्दरी कीवी मुंफली हरा धनिया और हरे धनिया में हैं एक हरी मिर्च काली मिर्च और व्रत्वाला नमक थोड़ी सी अद्रक और थोड़ा सा ये सब बुदाने का पाउड़ा है ये आप डालना चाहिए डालिए नहीं डालना चाहिए मट डालिए मेरे पास ये इतना सब पड़ा था तो मुझे लगा पराठा और क्रिस्पी हो जाएगा तो मैं डाल रही हूं ये एक बॉल आड़े का आटा है ये हम पूरा का पूरा इसमें डाल लेते हैं और इसमें हमारे आलू कितने आएंगे वह हम अभी देख लेंगे हरा धनिया और हरी मिर्ची दर्दरी क्यूब पीनेट अध्रक नमक और काली मिर्ची थोड़ी सी अच्वयन भी डाली लेते हैं बिल्कुल थोड़ी सी डाल दी हमने अच्वयन इसकी खुश्वू भी आएगी और इसका केश्ट भी आएगा अब हम इसमें डालें ये आलू आप चाहें तो थोड़ी सी लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं आलू हमने लगबग सारा ही डाल लिया थोड़ा आलू हम छोड़ रहे हैं और अब इसमें थोड़ा सा गरम पानी मिक्स करेंगे बिल्कुल थोड़ा सा ये देखें काफी टाइट हमारा अभी ये डो है काफी लेकास हमें पानी गाचीटा दोंगी ज्यादा नहीं एक चमच के आसपास मैंने इसमें पानी डाला है क्योंकि जो आलू है उससे हमारा आटा वैसे धीला पड़ जाता है थोड़ा लगबग फूटी स्पून हम इसमें घी डाल देंगे क्योंकि फिर हमें जो पराठे की आटा हम है ना पाच मिनट के लिए थोड़े घीले कप्रे से ढखके रख देने हैं ऐसे पाच मिनट के लिए पाच मिनट बाद आठा हमारा विल्कुल सॉफ्ट हो गया है और यह सिंगारे का ही सूखा आटा हम लेंगे और इस तरह से बिल्कुल हलके हाद से चकले पर बेल पराठा बेल लिया, तवे को थोड़ा ग्रीज कर लिया और इस पर हमने अब दीरे से बिलेवे पराठे को लग दिया यह देखी पराठे हमारे सिक्के बिलकुल तयार हो गए अब हमने पराठो के साथ क्या खाना है उसकी तयारी करते हैं हम बनाने जा रहे हैं पराठो के साथ खाने के लिए वैज रहता तो दही हमारा तयार है बिलकुल अब दही में हम सबसे पहले डालेगे कुकुमबर खीरा फिर डालेंगे हम यह कर कड़ी जो बीषकू बोल सकते हैं आपके इच्छा है थोड़ा कम डालो थोड़ा जादा डालो यह प्रेशिवला मिर्च और यह बिना बीज का टमाटर अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्ची अकॉर्डिंग टेश्ट के नमक की भी यही बात है अब यह है व्रत वाला नमक देखो जी मैं तो डालती हूं इस मिक्स वैजरायते में थोड़ी सी चीनी आपकी अपनी मर्जी है आप डाले न डाले लेकिन मैं लगबग एक चम्मर चीनी इसमें डाल देती हूं जो हल्का हल्का मीठा टेश्ट है वह मुझे बहुत अच्छा लगता है यह देखिए सारा हमने मिक्स कर लिया है अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बी टूट जो बी टूट से जो हमारे रायते का कलर आएगा बस पुछो मत कैसा कलर आएगा और थोड़ा सा डाल दिया हमने हरा धनिया और अब इस पर हम थोड़ी सी काली नर्मक से और बुने विजीने से थोड़ी गानिशिल कर देंगे देखो जी रायता हमारा तयार हो गया अब हम इस पर थोड़ी सी किष-मिष डाल दिते हैं इस है ऐला देखो जी रायता हमारा उह गता तयार और इस UpperISH टूड़ी सी शिबला मिष्ची को डाल दिते हैं और कलरफुल हो जाएगा और आप चाहें तो इसमें थोड़ी गाजर भी डाल सकते हैं, मुझे बेट रूट ही ज्यादा अच्छा लगा, मैंने बेट रूट डाल दिया, तो पराटे से तता तता तयार, अब हम बनाने जा रहे हैं, ड्राइ फ्रोट के चाट, उसके लिए हमने कडाई में घी रख दिय हैं, और जैसे हमारा घी गरम होगा, तो बादाम, अखरोट, फूल मखाने, काजू, इनको हम डिप फ्राइ करके निकाल लेंगे, और फिर उसके अंदर हम क्या-क्या मिलाने मले हैं, वो है राज की बात, सबसे पहले हमने डाला अखरोट, और अखरोट को हम फ्राइ कर लेत निकाल देंगे, काजू भी फ्राइ हो गए, अब हम मखानों के फ्राइ कर लेते हैं, यह जो हमारे गरम-गरम जो ड्राइफूट है, तलेवे इन पर हम थोड़ी से डाल देंगे, तिल, जिससे तिल इसके साथ लिपट जाएए, यह देखो जी, इसमें चाहित थोड़ी ति और डाल देंगे, और अब हम डालेंगे इसमें काली विर्ची, वरत वाला नम्मक, और इनकों अच्छी तर से मक्स कर लेंगे, अब हम डालेंगे इसमें शहद, अब डालेंगे इसमें थोड़ा शहद, है न राज की बात? यह देखिए, और इनको अच्छी तर से मिक्स कर लेते हैं, यह देखिए है, यह हमारी जो ड्राइफ्रूट फाली चार्ट है, वो तयार है, और इसके बीच में हमने फिर यह डाला, और फिर उपर से यह ड्राइफ्रूट डाले हमने, मज़ा आजाए जब रत में यह खा के, फुल एनर्जी यह देखिए, यह देखिए, यह मल्टी सीट्स हैं सारे, काली किश्मिश भी है, सब कुछ हेल्थ से भरा हुआ है, हमारा यह ड्राइफ्रूट का चार्ट बिल्कुल रेडी है, हमें चाहिए छीलावा कोकोनट, यह देखिए, यह वाला जुछिलका है, यह हमने उतार लिया है, और कोकोनट की गिरी तयार है, इसके पीस काटके हम ऐसे मिक्सी के जारवे ड हम चीनी दालेंगे हम अकोडिंग यहर टेस्ट, ठीक है मैं यए एक बोल चीनी का है आदह डाल दुगे इसमें लगभग एक नारियल में एक टेबल स्पून चीनी, पूरी की पूरी और एक ग्लास के लगभग, इसमें पानी डाल देंगे, एक गलास डाल दो डेड ग्लास और जो बचेगा एक बार फिर उसको गुमा लेंगे मिक्सी में थोड़ा सा पानी डालके आदा कप पानी हमने ओडाला है और हम इसको फिर से गुमा रहे हैं यह देखिए अब प्रिंच पता है क्या हम इसको भी बिकार नहीं करते हैं यह खाने में अच्छा लगता है बच्च को नहीं यूज करना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यह हमारा कोकोनेट मिल्क बिल्कुल रड़ी हो गया है लो जी यह देखो अ कि बहुत ही गजब के टेस्ट का बनता है यह कोकोनेट मिल्क एलाइची फ्लेवर के साथ प्रेंट्स हमारा व्रत का प्लैटर व्रत की थाली बिल्कुल तेयार है सिंगाडे के पराठे उसके साथ रायता हरे दन्य की चक्नी पीनट और दही के साथ और पुदीने की मीठी चक्नी कच्चे आम के साथ उसके बाद मीठे में हमने बनाया आज यह ड्राइशूर की हमने बनाया? हमने बनाया दिया है